आलू किसानों के लिए बड़ी खुशखबरी। तो दोस्तों, हमारे जो आलू के जो अगर आपके पास में रखा हुआ है किसानों के पास में, उनके लिए बड़ी खुशखबरी आ रही है। तो जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप ही के अपने ऑफिशियल चैनल, जहां पे आपको आलू भाव, मंडी भाव से संबंधित और अनाज मंडी भाव से संबंधित और आपको जो प्याज मंडी भाव से संबंधित हर खबर आपको सबसे पहले प्राप्त होती है। तो आज हम जानने वाले हैं आलू के दाम में 107 फीसदी, मतलब आपका बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी देखने को, इजाफा देखने को मिल रहा है। प्याज टमाटर ने भी जेब पर डाला डाका। देख सकते हो आप, जो खाद्य वस्तुओं की विशेषकर सब्जियों की कीमतों में तेज़ी के चलते हुए जो मुद्रास्फीति है वो सितंबर 2020 में एक सौ वन पॉइंट थ्री टू मतलब एक पॉइंट बत्तीस फीसदी बढ़ गई है और आपका सात महीने में सबसे ज़्यादा औसतन स्तर पर है। और इसमें थोक के अंदर आप आलू की रेट देखी जाए तो आलू की रेट में खासी आपकी बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, जिससे किसानों को भी फ़ायदा देखने को मिल रहा है। और आलू किसानों को, क्योंकि अभी आवक वगैरह है वो आपकी मंडियों में कम हो रही है आलू की, जिसकी वजह से आलू की कीमतों में खासी बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। व्यापारी लोग इसको ज़्यादा खरीदने की कोशिश कर रहे हैं, इस वजह से हमारे किसान भाइयों को अच्छा खासा दाम भी मिल रहा है। मार्केट में आप देखो जाओ तो कहीं चालीस से पचास रुपये प्रति केजी आपका जो आलू है वो बिक रहा है मंडियों के अंदर। और आवकें कम होने के कारण से भी रेट बढ़ने के आसार हैं। और अभी जो नवरात्रा स्टार्ट होने की वजह से जो आलू की डिमांड है वो भी बढ़ी है और आवकें भी कम होना भी एक रीज़न हो सकता है। और भी आप देख सकते हो दिनों दिन हमारे देश के अंदर जो मांग है वो तो बढ़ती ही जा रही है। सोशल एक्टिविटीज़ देख लो या फिर त्यौहार देख लो, वहाँ पे आपके आलू की डिमांड खासी बढ़ती रहती है। वाणिज्य व उद्योग मंत्रालय ने आंकड़ों के अनुसार खाद्य वस्तुओं की महंगाई आठ पॉइंट सत्रह फीसदी रही है, जबकि अगस्त में ये तीन पॉइंट चौरासी फीसदी थी। और इसमें बोला गया है कि इस दौरान सब्जियों में सबसे ज़्यादा महंगाई महंगाई देखने को मिली है तो आलू में देखने को मिली है। आलू की कीमत एक साल पहले के मुकाबले एक सौ सात पॉइंट छः तीन फीसदी की से अधिक है। हालांकि प्याज की कीमतों में इकतीस पॉइंट चौंसठ फीसदी की गिरावट देखने को मिली है और फलों के दाम में तीन पॉइंट नवासी फीसदी कम देखने को मिली है। और आप देख सकते हो ये पहली बार देखा जा रहा है कि आपके आलू के अंदर इतनी बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। आने वाले एक महीने के अंदर आपके अच्छे खासे भाव आलू के देखने को वो मिल सकते हैं। अगर आप अपने आलू अच्छे दामों पर बेचना चाहते हो तो हमारे चैनल के माध्यम से भी बेच सकते हो। इसके लिए आपको कमेंट बॉक्स में बताना पड़ेगा कि कितने आपके पास में आलू रखे हुए हैं और आप कहाँ के रहने वाले हो, आपके पास जो स्टॉक रखा है वो कितना रखा हुआ है।
और आप कॉन्टैक्ट नंबर भी शेयर कर सकते हो, जिससे व्यापारी लोग आपको डायरेक्ट कॉन्टैक्ट करेंगे, आपसे कमेंट बॉक्स की सहायता से भी हेल्प ले लेंगे और आपके जो आलू के रेट हैं आपको डायरेक्ट बताए जाएंगे कि वो कितने रेट में आपको आलू देना चाहते हैं। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको देते रहेंगे। बाकी हम आपको प्रोवाइड इन्फॉर्मेशन करते रहेंगे कि आलू के अंदर कहाँ बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। बाकी आप किसका भाव, कौन से अनाज का भाव जानना चाहते हो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिएगा। बाकी आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। जय हिंद, जय भारत।